फ्रेंड्स, आप देख रहे हैं आपका चैनल Share Bazar विद Ayush. और दोस्तों, इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं Reliance power के शेयर के बारे में कि क्या दोस्तों Reliance power एक बहुत बड़े अपमूव दिखाने वाला है और क्या शेयर यहाँ से आपको पाँच रुपये के लक्ष्य दिखा सकता है कि यहाँ पे फिर से आपको गिरावट देखने को मिलेगी और शेयर पाँच रुपये से फिर से चार रुपये के बिलो ट्रेड करता हुआ नजर आएगा। तो दोस्तों आपको इस वीडियो में पूरा बताऊंगा, तो आप वीडियो एंड तक ज़रूर देखिएगा। और दोस्तों अगर आप चैनल से नए जुड़े हो तो दोस्तों प्लीज़ दोस्त चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा और अगर आपको ये वीडियो अच्छा लगे तो लाइक करना मत भूलना। तो दोस्तों अगर बात करें Reliance power की, तो यहाँ पे आप देखेंगे Reliance power ने फ्राइडे को फिर से काफ़ी बढ़िया तेज़ी दिखाई है। चार रुपये पच्चीस पैसे पे क्लोजिंग दी है, पैंतीस पैसे शेयर बढ़ा है, eight point nine seven percent आपको शेयर में अपमूव देखने को मिला है। बट अगर इंपॉर्टेंटली अब अगर आप शेयर की अब हम बात करते हैं पिछले एक हफ्ते की, तो एक हफ्ता कह सकते हैं शेयर के लिए बहुत ही बढ़िया रहा है, गोल्डन कह सकते हैं वीक रहा है। शेयर करीबन 37% आपको इंक्रीज़ होता हुआ नजर आया है पिछले एक हफ्ते के अंदर। और यहाँ पे शेयर ने जिस प्रकार की तेज़ी दिखाई है दोस्तों वो काबिल तारीफ़ है। और अगर यहाँ पे आप देखेंगे पिछले एक महीने का चार्ट, तो एक महीने में शेयर ने अपना एक पूरा कंसोलिडेशन पूरा किया एंड then उसके बाद दोस्तों यहाँ पे तेज़ी दिखाई है। और यहाँ पे शेयर ने जैसे ही अपना थ्री रुपीज़ सेवेंटी फाइव पैसे का रेजिस्टेंस तोड़ा, देन उसके बाद देखिए शेयर यहाँ से आपको बढ़ता हुआ नजर आया है। और मुझे लगता है कि देखिए Rpower के अंदर यहाँ से अभी भी और भी काफ़ी बढ़िया तेज़ी बाकी है। बट अगर यहाँ पे ओवरऑल बात करें तो देखिए शेयर में आपको रेजिस्टेंस जानना बहुत इंपॉर्टेंट होता है और सपोर्ट जानना बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट होता है। अब ये देखिए आपको रेजिस्टेंस सपोर्ट बताता हूँ। पहले शेयर देखिए तीन रुपये पचहत्तर पैसे तक गया, देन यहाँ से आपको गिरावट दिखाई और उसके बाद अपना नीचे सपोर्ट लेता है तीन रुपये पंद्रह पैसे पे। और जैसे ही वो सपोर्ट लिया उसके बाद आप देखते तो यहाँ पे आपको सर्किट लगते हुए नजर आते हैं। बट उसके बाद जैसे ही अपने रेजिस्टेंस के पास पहुंचा तब आप देखिए शेयर फिर आपको नीचे गिरता हुआ नजर आया। तो ये देखिए रेजिस्टेंस के आसपास शेयर हर बार आपको थोड़ा बहुत घूमता हुआ नजर आ सकता है। बट देखिए उस रेजिस्टेंस को जैसे ही शेयर ने तोड़ा उसके बाद आप देखते तो शेयर बहुत बढ़िया भागा और अब दोस्तों ये चार रुपये के ऊपर ट्रेड करता हुआ आपको नज़र आ रहा है। तो मुझे लगता है कि देखिए Reliance power के अंदर आपको अभी भी बने रहना चाहिए, बिकॉज शेयर का जो स्ट्रक्चर है वो थोड़ा सा अब पॉजिटिव दिख रहा है। एक साल में आप देखेंगे तो Reliance power ने दोस्तों बहुत ही बढ़िया तेज़ी दिखाई है करीबन 129% की। बट अगर यही देखेंगे आप छः महीने के अंदर, तो छः महीने के अंदर शेयर करीबन आपको बढ़ता हुआ नजर आया करीबन सिर्फ तेरह परसेंट। तो यहाँ पे पिछले छः महीने में थोड़ा सा आपको कूल ऑफ होता हुआ नजर आया है। बट मुझे लगता है कि देखिए फिर से यहाँ पे अपॉर्चुनिटी है एक तेज़ी की, तो यहाँ पे आपको लेना चाहिए। क्योंकि देखिए शेयर चार रुपये पचास पैसे को अगर आप निकाल देता है, क्योंकि अगर यहाँ पे आपको सर्किट वापस लगता हुआ देखने को मिलता है तो यहाँ पे चार रुपये पचास पैसे को निकाल देता है तो फिर यहाँ पे कोई हर्डल रहेगा नहीं और शेयर फिर फाइव के लिए वन वे भाग सकता है। बट अगर ये फोर फिफ्टी का लेवल इंपॉर्टेंट दोस्तों साबित होने वाला है, अगर फोर फिफ्टी का लेवल को ये क्रॉस नहीं कर पाया तो फिर यहाँ पे दोस्तों फिर से एक गिरावट बनती हुई नज़र आएगी एंड वो गिरावट यहाँ पे चार रुपये से बिलो भी इसको लेके जा सकती है। तो रेजिस्टेंस और स्टॉप लॉस का दोस्तों खेल है, ये बहुत इंपॉर्टेंट है कि यहाँ पे चार रुपये को ना तोड़े और चार रुपये पचास पैसे को तोड़ दे। अब दोस्तों बात कर लेते हैं शेयर के टेक्निकल्स के ऊपर। देखिए बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट होता है जानना।
कि बाइंग और सेलिंग रेशियो कितना है शेयर का। तो अगर आप देखेंगे आखिरी मिनटों में तो आखिरी मिनटों में आपको अभी भी नजर आएगा क्योंकि बिकॉज सर्किट लगा है तो बाइंग कंटिन्यू है, सेलिंग प्रेशर वन है, ऑसिलेटर सेल दिखा रहे हैं but moving average strong buy recommend कर रहे हैं विद जीरो सेल। तो डेफिनेटली देखिए जो आपको शेयर के अंदर प्राइस एक्शन मूवमेंट है वो काफ़ी बढ़िया देखने को मिल रहा है, बाइंग एक्शन है वो काफ़ी बढ़िया देखने को मिल रहा है, रेजिस्टेंस को तोड़ के दोस्तों यहाँ पे शेयर ने अपनी क्लोजिंग दी है। तो ओवरऑल आप देखते हैं तो पॉजिटिव यहाँ पे बहुत ज़्यादा निकल के आ रहे हैं जो बहुत ही बढ़िया है। अब अगर रेजिस्टेंस की बात करें तो देखिए वो फोर पॉइंट जीरो टू टूट गया, फोर पॉइंट वन थ्री टूट गया। अब देखिए जो आपको मैंने बताया four point five zero, four point four eight, ये एक बहुत ही बड़ा रेजिस्टेंस होने वाला है बिकॉज शेयर अगर इसको क्रॉस कर जाएगा तो फिर यहाँ पे हर्डल नहीं बचेगा और फिर शेयर का स्ट्रॉन्ग सपोर्ट बन जाएगा चार रुपये पचास पैसे का। और यहाँ पे चार रुपये पचास पैसे को रेजिस्टेंस को तोड़ने में कितना देर लगाता है दोस्तों वो यहाँ पे देखना बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट होगा। और यहाँ पे दोस्तों चार रुपये पचास पैसों का अगर इसने तोड़ दिया तो फिर दोस्तों यहाँ पे बिल्कुल भागता हुआ नजर आएगा और पाँच रुपये के आपको इमीडिएट यहाँ पे लक्ष्य देखने को मिलेंगे। तो देखिए आपको अगले हफ्ते के लिए आपको स्ट्रेटजी होगी buy at C M P, target रखिए यहाँ से। मुझे लगता है कि दोस्तों चार रुपये पचास पैसे को तोड़ता है तो पाँच रुपये तक जा सकता है अगले हफ्ते, और स्टॉप लॉस जो मेंटेन करना है वो करना है चार रुपये का। तो दोस्तों एक स्ट्रेटजी सही है। लॉन्ग टर्म का देखिए शेयर अभी नहीं है बिल्कुल भी, तो ये आप सोच के मत चलिए। भले कंपनी ने इस बार परफॉर्मेंस आपको ठीक ठाक करके दिखाई थी, रिजल्ट्स काफ़ी ठीक ठाक आए थे, बट मुझे लगता है कि अगर यहाँ पे थोड़ी बहुत और क्लैरिफ-, क्लैरिफाई मिलता है कंपनी की तरफ से, देन यहाँ पे बिल्कुल आप निवेश कर सकते हैं। और यहाँ पे मुझे लगता है कि देखिए ये छः रुपये सात रुपये साल के अंत तक आपको जाता हुआ देखने को मिल सकता है, जिस स्पीड से दोस्तों ये शेयर बढ़ रहा है। तो बने रहेंगे इस साल के अंत तक तब भी कोई दिक्कत नहीं है, बट एज अ ट्रेडिंग यहाँ पे आप कर सकते हैं। पाँच रुपये के मुझे लगता है कि लक्ष्य देखने को मिल सकते हैं। तो दोस्तों इस वीडियो में इतना ही था। अगर आपको अच्छा लगा हो तो प्लीज़ लाइक करिएगा, चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलना, वीडियो को शेयर भी जो करिएगा। Thank you friends for watching this video.